Disclaimer, this video is for education purpose only. We don't provide any tips. Scalping, तो scalping हम nifty, banknifty और फिन nifty तीन सेगमेंट में हम कर सकते हैं। तो इसके अगर ऑप्शन में हमको scalping करना है तो scalping किस तरीके से करना है, तो जैसे मान लो nifty 22,000 के लेवल पे चल रहा है, तो 22,000 के लेवल पे चल रहा है तो हम क्या करेंगे कि 21,900 का कॉल इसको हम वॉच लिस्ट में ऐड करेंगे और दूसरा 22,100 का पुट इसको हम वॉच लिस्ट में ऐड करेंगे। और इसको वॉच लिस्ट में ऐड करने के बाद जैसे जो हमारा fyers टर्मिनल है, जो भी आप ब्रोकिंग टर्मिनल यूज़ करते हैं, जैसे मैं fyers का टर्मिनल यूज़ करता हूँ, तो इसमें हम एक साइड में कॉल ऑप्शन, एक साइड में पुट ऑप्शन का चार्ट लगा देंगे। और उसके बाद जो हमारा सीपीआर सेटअप है और जो ईएमए का कॉम्बिनेशन है उसको यूज़ करते हुए आरएसआई से वेरिफिकेशन करके हमको scalping का ट्रेड करना है। तो इसको करना कैसे है, इसको समझने के लिए हम स्क्रीन पे चलते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो nifty जो है 22,050 के लेवल पे चल रहा है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा ब्रोकिंग टर्मिनल है उसमें कॉल और पुट को हम ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने nifty का जो 22,100 का पुट इसको ऐड कर दिया है और 21,900 का कॉल, इसको दोनों को वॉच लिस्ट में ऐड कर दिया। तो वॉच लिस्ट में ऐड यहाँ से जाके आप वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो जिसको भी ऐड करना है। इसके बाद हमको क्या करना है कि चार्ट को दो पार्ट में स्प्लिट करना है। तो चार्ट को स्प्लिट करने के लिए आप यहाँ पे देख सकते हो चार्ट को जितने पार्ट में चाहो उतने पार्ट में स्प्लिट कर सकते हो। तो यहाँ हमने दो पार्ट में स्प्लिट किया हुआ है। तो एक साइड में हमने पी का चार्ट लगाया हुआ है और दूसरे साइड में सी का चार्ट लगाया हुआ है और इसके साथ हमारा जो सीपीआर सेटअप है उसको हमने लगाया हुआ है। तो ये हमारा सीपीआर सेटअप हो गया। अब इसमें हम जो ईएमए का कॉम्बिनेशन यूज़ करेंगे उसमें आप देख सकते हो, जैसे यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ कि हमने 8 ईएमए यूज़ किया है, 13 ईएमए यूज़ किया है, 20 ईएमए यूज़ किया है और 34 ईएमए का कॉम्बिनेशन यूज़ किया हुआ है। तो ये चारों आपको लगाना है, साथ में अपना वीवैप लगाना है और दूसरा है सीपीआर विद पिवोट लेवल। ये हमारा सेटअप का पार्ट रहेगा। अब सेटअप का पार्ट तो हमको क्लियर हो गया कि हमको टूल कौन-कौन से लगाना है। अब इसमें जैसे ये कॉल ऑप्शन का चार्ट है, ये पुट ऑप्शन का चार्ट है और जो टाइम फ्रेम हमने यूज़ किया है वो 1 मिनट का यूज़ किया है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जैसे मार्केट खुला, जिस समय खुला उस समय आप देख लीजिए कि जो प्राइस है वीवैप के ऊपर था और जो 8, 13, 21 और ये 34 ईएमए का कॉम्बिनेशन है वो वीवैप से ऊपर था। उसके बाद प्राइस नीचे आ गया, तो नीचे आ गया तो आप देख सकते हो कि ये स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ नीचे आया और नीचे आने के बाद आप देख सकते हो 8, 13, 21 और 34 ईएमए है वो भी वीवैप के नीचे आ गया। मतलब यहाँ से पुट ऑप्शन में गिरावट आएगा, ये क्लियर हो गया। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो कॉल ऑप्शन में सारा रिवर्स है, जो 8, 13, 21 और 34 ईएमए का कॉम्बिनेशन है वो ऊपर आ गया है। तो हम किसको प्रीफर करेंगे? हम यहाँ पे कॉल ऑप्शन को प्रीफर करेंगे इस समय पे। तो कॉल ऑप्शन को प्रीफर करेंगे तो कॉल में ही scalping करना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि बहुत ज़्यादा वाइडर सीपीआर है तो बड़े-बड़े टारगेट हमको लेना नहीं है। तो सीपीआर का ही जो तीन लाइन है वही बहुत वाइडर है, तो एक लेवल से दूसरे लेवल तक जाने में हमको जो ट्रेड का निर्णय लेना है वो आसान रहेगा। तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो कि प्राइस पहले तो वीवैप के नीचे था, नीचे से ऊपर गया। तो कभी भी जब प्राइस वीवैप को नीचे से ऊपर की ओर ब्रेक करता है तो डेफिनेटली वो ऊपर जाने के बाद फिर से वापस आता है रीटेस्ट करने, रीटेस्ट करने आता है। तो इस बीच में हमको ट्रेड प्लान नहीं करना है। उसके बाद जब रीटेस्ट करके फिर से जब प्राइस ऊपर जाता है और एक स्ट्रॉन्ग कैंडल जो एट ई एम ए के ऊपर में क्लोजिंग दे देता है, और उस समय ये ध्यान रखना है कि जब एट ई एम ए के ऊपर में क्लोजिंग दे रहा है तो थर्टीन ई एम ए और twenty E M A, thirty four E M A नीचे होना चाहिए। और जो ये थर्टी फोर ई एम ए है वो हमारा बेस लाइन है, जितना भी ई एम ए है वो थर्टी फोर के ऊपर है तब तक हमको कॉल साइड में ही scalping प्लान करना है। इस समय पे हमको पुट का scalping प्लान नहीं करना है, है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जैसे ही प्राइस जो है एट ई एम ए के ऊपर स्ट्रॉन्ग कैंडल का क्लोजिंग किया, हम scalping का ट्रेड लेंगे और एक से दो कैंडल, एक से दो मिनट के अंदर आपको प्रॉफिट बुक करना है। तो यहाँ पे अगर हम लेवल देखेंगे तो 276 का है और जैसे ही ये 289 के लेवल पे गया है तो 15 पॉइंट मिला है, लेकिन हमको बुक कर लेना है। फिर हमको ये देखना है कि कंसोलिडेट होने दो, फिर वो जब एट ई एम ए के ऊपर स्ट्रॉन्ग कैंडल का क्लोजिंग दे दे तो फिर से हम एंट्री करेंगे। ध्यान ये रखना है scalping में आपको स्टॉप लॉस लगाना नहीं है। जैसी ये कैंडल के ऊपर आप एंट्री करते हो, अगर नेक्स्ट कैंडल इस कैंडल के नीचे क्लोजिंग दे देता है, इमीडिएटली लॉस बुक करना है। अदरवाइज आपको क्या करना है, नेक्स्ट कैंडल पे जैसी एंट्री किए हैं वेट करना है और नेक्स्ट जो भी 10 से 15 पॉइंट मिलेगा nifty के केस में आपको बुक कर लेना है। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए ताकि इसका बेनिफिट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हो सके। अगर आपको हमारा कोर्स फ्री में चाहिए तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है उससे आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं और अकाउंट ओपन होने के बाद इस व्हाट्सअप नंबर पे आप शेयर कीजिए, आपको हमारा कोर्स फ्री में अवेलेबल हो जाएगा। अगर हम banknifty में कर रहे हैं तो 300 से 400 रुपये के बीच वाला कॉल और पुट ऑप्शन का चार्ट दो पार्ट में स्प्लिट करके लगाएंगे और सेम चीज़ को अप्लाई करेंगे। फिन nifty में है तो 100 से 150 रुपीज़ के बीच का ऑप्शन प्राइस का चार्ट दो पार्ट में स्प्लिट करके लगाएंगे और सेम सेटअप को फॉलो करते हुए फिन nifty में ही scalping करेंगे। अवॉइड करना है हमको मिड कैप nifty और सेंसेक्स, उसमें वॉल्यूम का इशू हो जाता है, तो कई बार आप एंट्री करोगे और उसके बाद पता चल रहा है कि वॉल्यूम ही नहीं है और एकदम से गैप अप या गैप डाउन हो गया, तो वन मिनट में भी उसमें बड़ा गैप अप गैप डाउन मिल सकता है, इसलिए बेहतर है कि उसको अभी अवॉइड करेंगे। तो यही आपके लिए scalping का सेटअप है। अगर आप scalping करते हो तो सिर्फ और सिर्फ scalping के ऊपर फोकस करिए और हर एक ट्रेड के बाद कम से कम पंद्रह मिनट का ब्रेक लीजिए। ऐसा नहीं है कि आपने scalping किया, आपको प्रॉफिट हो गया, फिर से एकदम तुरंत घुस रहे हैं, नहीं, हर ट्रेड के बाद आपको 10 से 15 मिनट का गैप करना है ताकि आपका माइंड रिफ्रेश हो जाए और आप सही निर्णय लेने में सक्षम हो जाओ। कई बार क्या होता है कि हमने scalping किया, प्राइस बढ़ा और उसके बाद फिर से और बढ़ने लग गया, तो हम क्या होता है उत्तेजना में फिर से घुस जाते हैं, वो गलती नहीं करना है। हमने अपना टारगेट ले लिया, 10 से 15 मिनट हम वेट करेंगे, प्राइस को फिर से सेटल होने देंगे और फिर से जैसे वो ए टी एम ए के ऊपर स्ट्रॉन्ग कैंडल बनाता है तो हमको एक आइडिया लग जाएगा कि हमको इस पे scalping करना है और फिर नेक्स्ट एक दो कैंडल के अंदर हमको प्रॉफिट बुक करना है। तो हमारा जो nifty में टारगेट होना चाहिए वो पंद्रह पॉइंट, दस से पंद्रह पॉइंट का होना चाहिए, banknifty में 30 से 50 पॉइंट का होना चाहिए और फिन nifty के केस में 10 से 20 पॉइंट का होना चाहिए। तो इसी तरीके से आपको scalping करना है। होप आप इसके ऊपर प्रैक्टिस करेंगे और डेफिनेटली आपको सफलता मिलेगा। नेक्स्ट पार्ट में मिलते हैं। See you in the next part. Thank you friends. अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
For complete learning, you can join our master class, link in the description below.